ज्योतिष शास्त्र में शुक्र ग्रह को वृष राशि और तुला राशि का स्वामी माना जाता है। शुक्र को ऐश्वर्य और सुख समृद्धि देने वाला ग्रह माना जाता है। जिन लोगों की जन्म पत्रिका में शुक्र उच्च स्थिति में होगा, उन्हें कभी भी शारीरिक और मानसिक रूप से कष्ट नहीं होगा। इसके साथ ही हर काम में सफलता प्राप्त होगी। वहीं इसके उल्टे जिन लोगों की कुंडली में शुक्र ग्रह कमजोर होता है, उन लोगों को शारीरिक और आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जानिए कुंडली में शुक्र कमजोर होने के लक्षण और इस ग्रह को कई ज्योतिषी उपायों के द्वारा मजबूत किया जा सकता है। कमजोर शुक्र होने के लक्षण। एक, लगातार चेहरे की चमक कम होती जाती है। दो, आंखों की रोशनी दिन प्रतिदिन कम होती जा रही हो। तीन, आकर्षण खत्म हो जाता है। चार, आर्थिक स्थिति को खराब हो जाती है। पाँच, पुरुषों के विवाह में अड़चने आना। छह, कमर और पिंडलियों में अधिक दर्द होना। सात, जीवन में दरिद्रता का आगमन होना। आठ, रात को सोने से पहले अधिक मिठाई खाने का मन होना। नौ, वैवाहिक सुख कम हो जाना। दस, शुक्र की स्थिति खराब होने पर लोगों का चरित्र भी प्रभावित होता है। एक, शुक्र के नीच होने की स्थिति में आपको कभी भी महिलाओं का अपमान नहीं करना चाहिए। अगर आपका विवाह हो गया है तो अपनी पत्नी का कभी अपमान ना करें और अगर विवाह नहीं हुआ तो आपको अपने साथ काम करने वाली महिलाओं का सम्मान करना चाहिए। दो, नीच के शुक्र के उपाय के लिए आपको श्रृंगार का सामान दान करना चाहिए। ऐसा करने से आपके शुक्र को सकारात्मकता मिलेगी जिससे वह आपको शुभ परिणाम देने में सक्षम हो जाएगा। तीन, किसी गरीब असहाय बच्ची का विवाह कराने से भी आपके शुक्र की स्थिति बेहतर हो सकती है। अगर आप ऐसा करने में सक्षम नहीं है तो कम से कम उनको वस्त्र दान करें जिसे धारण करके उनका विवाह हो। चार, शुक्र के नीच होने से दाम्पत्य जीवन में समस्याएं बढ़ जाती हैं। इन समस्याओं से बचने के लिए आपको शुक्रवार के दिन नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। पाँच, नीच का शुक्र होने से आपके जेब से पैसे चोरी होने की संभावना बनती है, इसलिए आपको ज़्यादा पैसा लेकर सफर नहीं करना चाहिए, बल्कि आप अपने खाते में पैसा रखें और आवश्यकता अनुसार उसका उपयोग करें। छह, देवी स्थल पर वस्त्र दान करने से शुक्र में शुभता आती है, जिससे हमारा जीवन सरल होता है, साथ ही साथ हम बड़ी ही कुशलता से रह पाते हैं। सात, शुक्र के नीच होने पर आपको नित्य प्रतिदिन शुक्र के मंत्र का जप करना चाहिए, जो आपके शुक्र को मजबूत करेगा, साथ ही साथ आपके जीवन को ऐश्वर्यपूर्ण कर देगा। ओम शुन शुक्राय नमः। आठ, शुक्र उच्च का हो तो शुक्र से जुड़ी चीजों का दान न दे, वही अगर शुक्र नीच का हो तो शुक्र से जुड़ी चीजों का दान या उपहार न लें। नौ, जातक को फटा हुआ या जला हुआ कपड़ा पहनने से बचना चाहिए। कपड़े हमेशा स्त्री करके ही पहने। कपड़े हमेशा साफ रखें। दस, शुक्र शांति का सबसे सर्वोत्तम उपाय दुर्गा सप्तशती का नित्य पाठ करें। शुक्र माकेश होने पर सतचंडी का अनुष्ठान अवश्य करना चाहिए। इस शुक्रकृत समस्त अरिष्ट दूर होते हैं। ध्यान देवें। एक, सफेद चीजें जैसे चंदन, चावल, वस्त्र, फूल, चांदी, घी, दही, शक्कर आदि को कन्या को दान करना चाहिए। इससे शुक्र मजबूत होता है। ये उपाय तभी करें अगर शुक्र कमजोर है। दो, शुक्रवार के दिन चींटी को आटा खिलाएं, इससे लाभ मिलेगा। तीन, ओम शुन शुक्राय नमः या ओम द्राद्री द्रोण सह शुक्राय नमः मंत्र का नित्य जाप करें।
चार, कुंडली में शुक्र को मजबूत करने के लिए शुक्रवार का व्रत रखें। पाँच, शुक्र को प्रबल करने के लिए हीरा, पुखराज या जरकन रत्न पहन सकते हैं। रत्न धारण करने से पहले आपको अच्छे ज्योतिष से सलाह जरूर लेना चाहिए। छह, सफेद रंग के वस्त्र, साफ सुथरे वस्त्र धारण करें, लाभकारी होगा। सात, पानी में इलायची डालकर स्नान करें, इससे शुक्र मजबूत होगा। उपाय करने से पहले आप अपनी कुंडली पर किसी अच्छे ज्योतिष से सलाह जरूर लें। इसके साथ ही अगर वो कोई और भी उपाय बताएं तो पूरे श्रद्धा और विश्वास से करें। जय श्री राम, हर हर महादेव मित्रों।